हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ, आपके लिए बहुत बड़ी खबर है जो अभी अभी आपका rrb ntpc का railway NTPC का पहली शिफ्ट का पेपर हुआ है। काफ़ी आसान ये पेपर आ गया है, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा बेहतरीन पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, 100% आप लोग रेलवे की जॉब के करीब पहुंच जाओगे, 100% आप लोग सिलेक्शन ले लोगे। क्योंकि दोस्तों जो भी जीके के, गणित के, रीजनिंग के और जनरल इंटेलिजेंस के जो भी सवाल पूछे गए हैं, एक एक सवालों को मैं ट्रिक से कराऊंगा। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, 11 से 12 सवाल आपके अगले पेपर में यहाँ से रिपीट करने वाले हैं। तो गाइज एक एक सवालों को जल्दी से देख लेते हैं, सभी को मैं ट्रिक से करा देता हूँ, फटाफट एक एक सवालों को जल्दी से देख लो। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, अगर आप अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, 2021 में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो और सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, ये चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर जो नीचे की साइड होता है इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल एग्जामेटिक स्टडी पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइज एक एक सवालों को जल्दी से देख लेते हैं, फटाफट सभी को ट्रिक से करा देता हूँ। देख लेते हैं पहला सवाल। तो गाइज पहला सवाल आपके सामने है, मेट्रो मैन उपनाम से कौन जाने जाते हैं? तो गाइज इनका नाम है श्रीधरन। इंपॉर्टेंट सवाल था, देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया। तो गाइज एक सवाल ये भी पूछा गया, rail coach factory, rail coach factory RSF का मुख्यालय कहां पर है? तो गाइज ये आपका है कपूरथला में। देख लेते गाइज अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइज ये मनाया जाता है 4 फरवरी। 4 फरवरी इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। इंपॉर्टेंट सवाल था, देख लेते हैं अगला सवाल। भारत में धान का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो गाइज ये आपका है पश्चिम बंगाल राज्य। और दोस्तों केसर के मामले में एक सवाल ये भी पूछा गया था, केसर के मामले में पहले नंबर पे कौन है? ये आपका है जम्मू एंड कश्मीर। ये सवाल भी आपका पूछा जा चुका है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो गाइज ये आपका यूपी राज्य है। यूपी इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा और मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए आपने नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। देख लेते हैं अगला सवाल। गरबा किस राज्य का डांस है? गरबा आपका गुजरात राज्य का एक डांस है। इंपॉर्टेंट सवाल था, अगला सवाल भी देख लेते हैं। पेपर काफी आसान था। यक्ष ज्ञान किस राज्य का नृत्य है? यक्ष ज्ञान आपका कर्नाटक राज्य का एक डांस है। देख लेते हैं अगला सवाल। राज्यसभा की पहली महिला महासचिव कौन थी? तो गाइस इनका नाम था वी एस रमा देवी। देख लेते हैं अगला सवाल।
एक सवाल ये भी पूछा गया, पौंडीचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया? यह किया गया था उन्नीस सौ बासठ। उन्नीस सौ बासठ इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया, भारत का संविधान, भारत का संविधान भारत को किस प्रकार वर्णित करता है? यह करता है राज्यों के संघ के हिसाब से। देख लेते हैं अगला सवाल, प्रिंटर या फोटोकॉपी मशीन के फोटो रिसेप्टर किस तत्व के बने होते हैं? तो गाइज ये बने होते हैं अनाकार सिलिकॉन के। देख लेते हैं अगला सवाल, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? तो गाइज ये आपका सतलुज नदी पर स्थित है। देख लेते हैं अगला सवाल, वह राज्य सरकार जिसने कुछ शर्तों के साथ में राज्य में जलीकट्टू कार्यक्रम आयोजन की इजाजत दे दी है, तो गाइज ये आपका है तमिलनाडु राज्य। देख लेते हैं अगला सवाल। दोस्तों रीजनिंग और मैथ के सवालों को मैं ट्रिक से कराऊंगा, अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। हाइपरसोनिक विंड टनल परीक्षण सुविधा प्राप्त करने वाला तीसरा देश कौन सा बन गया है? यह बन गया अपना प्यारा भारत। देख लेते हैं अगला सवाल, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो गाइस इनका नाम था लॉर्ड माउंटबेटन। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया। तो गाइस एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत में भूमिगत रेल कहाँ पर चलती है? तो गाइस ये चलती है कोलकाता में, दिल्ली में, बंगलुरु में। देख लेते हैं गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत का सबसे व्यस्त यानी बिजी रेलवे स्टेशन कौन सा है? ये आपका है लखनऊ का रेलवे स्टेशन, जहाँ पर सबसे ज़्यादा भीड़ मिलेगी आपको, जहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग बिजी रहते हैं। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल क्या पूछा गया। तो गाइस एक सवाल ये गणित का पूछा गया, कैसे करेंगे? पांच संख्याएं आपके सामने, इनका औसत बताना है। क्या करेंगे? सभी संख्याओं को जोड़ेंगे, पाँच प्लस आठ प्लस जीरो प्लस बारह प्लस पंद्रह। जब आप इनको जोड़ोगे तो आएगा चालीस। चालीस को भाग दे देंगे पाँच से तो ये आएगा आठ। तो दोस्तों इन, इन पांच संख्याओं का जो औसत होगा वो हो जाएगा आठ। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल ये भी पूछा गया, पांच वस्तुओं का विक्रय मूल्य तीन वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है, तो प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात करें। तो गाइज कैसे करेंगे इस सवाल को, बिल्कुल इंपॉर्टेंट सवाल है, आसान तरीके से मैं बता देता हूं। इसमें जो होगा आपका लाभ प्रतिशत होगा। कैसे? पांच वस्तुओं को बेचने पर कितने का लाभ होता है? पांच में से तीन घटा देंगे दो आएगा, दो का लाभ होता है कितने के ऊपर? पांच के ऊपर, और गुणा कर देंगे सौ से। तो गाइज ये कट के आएगा आपका बीस, और बीस में गुणा होगी दो की, यानी चालीस प्रतिशत इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। बढ़ लेते गाइज अगला सवाल भी देख लेते हैं। दोस्तों पेपर काफ़ी आसान था, आप पचासी परसेंट तक करके आ जाओगे अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया।
एक सवाल ये भी पूछा गया, ए तथा बी की आयु का अनुपात पाँच अनुपात चार है, तीन वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात हो जाता है ग्यारह अनुपात नौ, बी का वर्तमान आयु बताइए। तो गाइज कैसे करेंगे, पाँच अनुपात चार दिया गया है, पाँच अनुपात चार, ग्यारह अनुपात नौ, इनमें अंतर कितने का है, एक का, इनमें अंतर दो का, दो की गुणा ऊपर एक की गुणा नीचे, तो क्या होगा, पाँच अनुपात चार में गुणा हो जाएगी दो की, ग्यारह अनुपात नौ में गुणा हो जाएगी एक की, जब गुणा होगी तो आएगा दस अनुपात आठ, ये गुणा हो गया आएगा ग्यारह अनुपात नौ। तो दोस्तों जब आप इसे सोल्व करोगे तो दोस्तों इनके बीच में हमें निकालना क्या है, बी की वर्तमान आयु यानी आठ की वैल्यू हमें निकालनी है, आठ की वैल्यू। तो इनमें अंतर देखो एक का अंतर, इनमें देखो अंतर एक का। तो दोस्तों हमने अंतर बराबर बना लिया। यहाँ पर एक की वैल्यू क्या दी गई है, एक किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये कर रहा है तीन को। तो दोस्तों आठ कितने को करेगा, एक की वैल्यू तीन है, आठ की वैल्यू क्या हो जाएगी, आठ की वैल्यू हो जाएगी आठ तीन चौबीस। तो दोस्तों जो भी बच्चे यहाँ पर चौबीस मार के आया उनका राइट आंसर हो गया ट्वेंटी फोर ईयर, इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों ऐसे ही ट्रिक से पढ़ने के लिए चौबीस इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा चौबीस वर्ष। अगर आप ऐसे ही ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो जल्दी से चैनल को ज्वाइन कर लो, सब्सक्राइब कर लो फटाफट, और वीडियो को लाइक भी कर लो। सभी प्यारे बच्चों से मैं विनती करता हूं, एक सवाल ये भी पूछा गया, कैसे करना था इसको, जीएच का कोड दिया गया है, जीएच का कोड दिया गया अठारह उन्नीस। दोस्तों एक बार यहां पर रख, रख लो, जीएच का कोड है सात और आठ। एबीसीडी में जी कौन से नंबर पे आता है, सातवें नंबर पे, एच आता है आठवें नंबर पे। ये लॉजिक इधर भी लगाएंगे, अठारह कौन से नंबर पे आएगा और अठारह का लेटर कौन सा होगा, अठारह किसका कोड होगा, ये होगा आर का, उन्नीस किसका कोड होगा, एस का। तो दोस्तों आर एस इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। I hope आपको सारा लॉजिक क्लियर हो गया होगा। ठीक है गाइस, पेपर काफ़ी आसान था, भगवान करे आपके सारे सपने सच हो जाए। वीडियो को लाइक करके जरूर जाएंगे। गाइस पेपर बहुत बढ़िया था, बहुत बढ़िया आपका पेपर होगा, नाइन्टी परसेंट तक आप लोग करके आओगे, डेफिनेटली बता रहा हूँ। आगे बढ़ लेते गाइस। तो दोस्तों जो भी यहाँ पर बच्चों ने मुझे सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल यहाँ पर मैंने आपको बता दिए हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ अगर आप लोग दो हज़ार इक्कीस में एक नौकरी लेना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और बेल आइकन को ऑल कर लेंगे। दो ऑप्शन होते हैं, एक ऑल का एक पर्सनल का। ऑल कर लेंगे, पर्सनल नहीं करेंगे। ऑल करने से क्या होगा, बेल को ऑल करने से होगा जो भी आपके ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आएगा टाइम टू टाइम आपको मिलता रहेगा हमारे चैनल एग्जामेटिक स्टडी पर, जो कि सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए जाना जाता है। तो गाइज एक एक सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिया है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले पेपर के लिए आपको best of luck, thank you so much, धन्यवाद।